अब एक बहुत से घर में घरवालों के घरवालों के आने का सिलसला रलागातार बदस्तूर जारी है और अब आई है जैस्मिन भसीन की बारी जैस्मीन इंतजार कर रही थी अपने पापा का वो बहुत त्योज है पापा को याद कर वो रोई जब फामिली वी का जिक्र आया तो उन्हें कहा पापा आ जाएंग तो अच्छा है पापा से मिलना चाहती हूँ जब वो यादे भी डिसकस करती है तो उसे पापा का जिक्र ज्यादा होता है तो कौन आया जैसिन वसीन के घर से उनसे मिलने और क्या सलाह दी घरवालों की क्या राय थी घरवालों क्या रियक्शन्स थे इस बारे में बात करेंगे इस वीडियो में अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से कर लेजिए बेल आइकन भी दबा दीजिए मैं हूँ आपकी होस्ट और दोस सरता शुरुबात करते हैं जैसिन वसीन जो कल से इंतिजार कर रही थी कि उनके परिवार से कोई आए आज उनकी बारी आई और उनकी फामिले से उनके पापा जिनका उनको इंतिजार था वो नहीं आए पर आई उनकी मम्मी और जब उनकी मम्मी आए उनको देखकर जैस्मिन जो यूही इतना एमोशनल होती है वो बिलकुल एमोशनल हो गई जब फ्रीज से हटाया गया तो बिलकुल एमोशनल होकर के वो दोड़ कर गई एली के चहरे पर बहुत सारे इमोशन देखे आ सकते थे रुबीना के चहरे पर देखे आ सकते थे एजाज एजाज और जैस्मिन का कुछ खास रिष्टा नहीं है एजाज एली से अच्छा बॉंड करते हैं बॉंड रखते हैं मगर जैस्मिन और उनका एक कही न कही एक रिष्ट चल रहा है कुछ नो कुछ रोज कुछ नो कुछ हला कि पिछले कुछ दिनों से बहुत नूटरल कॉडियल रिष्टा चल रहा है लेकिन उसके बावजूद एक तनाव है जो जैस्मिन और एजाज के बीश में है मगर एजाज एमोशनल हो गए थे मैंने काफी बार ये बात कही है कि सामली वीक में अगर कोई एक सेंसिटिव इंसान के तौर पर समवेदंशिल इंसान के तौर पर उभर कर आया है जिसकी परस्नालिटी आपको चू रही है तो वे एजाज हैं और एजाज आप जैस्मिन की मम्मी के आने पर भी काफी इमोशनल दिखाई पड़े एली के चेरे पर भी तमाम भाव आ रहते जा रहते देखना ये है कि क्या जो इलहाम ने एली की बहन ने जो थमजब दिया है क्या जैस्मिन की मम्मी ने भी इनके रिष्टे पर थमजब दिया है उनके रिष्टे के बारे में क्या कहा है रुबीना और जैस्मिन की दोस्ती के बारे में क्या कहा है चूकि सभी लोग यही राइज देते हैं कि जैस्मिन को रुबीना से दोस्ती बरकरार रखने की सलादी है राखी सावंत और उनके वो नाक वाले कांट पर क्या उनकी मम्मी ने कुछ उनको सजेशन दिया है और बाहर की कौन सी बातें बताई हैं तुकि जैस्मिन तमाम लोगो नेगेटिव लग रहे थी, वीकेंड के वाल में सलमान खान ने कहा, बहुत नेगेटिव लग रही हो, वर्स इंद लॉट लग रही हो, तो जैसा कि मैं बार बार बोलती है, जब घर से कोई आता है, और वो कोई बात कहता है, तो वो सच्ची बात कहता है, तो रगता है, हाँ, यह सच मुच ऐसा होगा, तो ऐसे में उनकी बातों के बाद आपके खेल, आपकी स्टैटरजी, आपका मूव बदल जाता है, और आप बदले-बदले से नजर आते हैं, हमेशा फैमिली विक के बाद कॉंटेस्टेंस की चाल बदल जाती है उनके सोचने का तरीका बदल जाता है, तो क्या जैस्मिन भसीन, उनके खेल पर कोई फर्क पड़ेगा, उनकी और रुबीना की दोस्ती में कुछ अलग बदलाव होंगे, टर्न्स होंगे, अभी नफ्स के बारे में उनकी मम्मी क्या कहेंगी, इन तमाम विश्यों पर हमाई नजर रहेगी, फिलहाल इस वीडियो में सिर्फ इतना आप से मिलूँगी यही पर अगले वीडियो में